एक राजा ने एक संकल्प लिया, उसने मुनादी करा दी कि भाई हम यहां पर एक हाट लगाएंगे, एक बाजार लगाएंगे और बाजार में जो नहीं बिकेगा उसको हम खरीद लेंगे। ये राजा का एक तरीका था व्यापार को प्रोत्साहित करने का। एक दिन एक कलाकार वहां शनिदेव की मूर्ति ले आया। लोग, मूर्ति बड़ी सुंदर थी, लोग कहते थे बड़ी सुंदर मूर्ति है, काली मूर्ति है, किसकी मूर्ति है? तो कलाकार कहता था शनिदेव की। लोग कहते थे अरे भाई ये तो मुफ्त में भी कोई नहीं ले जाएगा शनिदेव को घर में। शाम हो गई, कलाकार ने कहा महाराज आपने कहा था जो चीज नहीं बिकेगी आप खरीद लेंगे। राजा ने अपने मंत्री से कहा कि शनि को खरीद लो, हमारी ये हमारा वचन था, हमारा संकल्प था और हमारा संकल्प सत्य होना चाहिए। मंत्री ने कहा महाराज ये शनिदेव हैं, कोई मुफ्त भी दे तो ये लेने नहीं चाहिए, इनको तो तेल लगा के दूरी रखो। राजा ने कहा भाई हमने जो कह रखा है हमें तो अपनी सत्य की रक्षा करनी है। अब राजा ने आदेश दिया, फरमान दिया, मंत्री ने उसको खरीद लिया और कोषागार में रख दिया। अब राजा जाकर के महल में सो जाता है, रात्रि को सपना देखता है। क्या देखता है कि एक बड़ी सुंदर ओजस्वी नारी महल से बाहर जा रही है। राजा ने कहा हे देवी आप कौन हो? वो देवी कहती है मैं लक्ष्मी हूं, जहां शनि आ गए अब लक्ष्मी नहीं रहेगी, मैं जा रही हूं। राजा ने कहा जाओ। थोड़ी देर के बाद एक पुरुष निकला, बड़ा भव्य पुरुष, कि महाराज आप कौन हैं? कि मैं दान हूं, जहां लक्ष्मी रहेगी वहीं दान होगा, लक्ष्मी नहीं रहेगी तो दान भी नहीं होगा, तो मैं भी जा रहा हूं। राजा ने कहा जाइए। थोड़ी देर के बाद एक दूसरा भव्य पुरुष निकला, महाराज आप कौन हैं? मैं यश हूं, जहां लक्ष्मी होगी, जहां दान होगा वहां यश होगा, मैं भी जा रहा हूं। उसने कहा महाराज आप भी जाइए। थोड़ी देर के बाद एक विराट पुरुष निकलने लगा। राजन राजा ने कहा महाराज आप कौन हैं? बोला मैं सत्य हूं। राजा ने कहा प्रभु आप नहीं जा सकते हो, आपके लिए तो मैं शनि को अपने खजाने में ले आया, क्योंकि मैंने कहा था कि नहीं जो मूर्ति बिकेगी उसको हमने खरीद लेना है, तो आपकी रक्षा करने के लिए तो मैं बबाल पाल लाया शनिदेव, तो आप नहीं जा सकते, आपकी रक्षा करना मेरा धर्म है, मैंने आपके लिए कुर्बानी की है। सत्य ने सोचा कि भाई बात तो ठीक है, जो उसने कहा था उसके अपने शब्दों की सत्यता के लिए उसने मेरे लिए कुर्बानी की है, तो वो लौट गया।
जब भव पुरुष सत्य लौट गया, थोड़ी देर के बाद यश भी आ गया, थोड़ी देर के बाद दान भी आ गया, थोड़ी देर के बाद लक्ष्मी भी आ गई। तो ऐसे ही सत्य को जानना चाहिए, जो है रहेगा, आदि सच जुगादि सच है भी सच, नानक होसी भी सच, जिससे हमें संसार सत्य प्रतीत होता है। आपने देखा होगा जब आदमी किसी चलचित्र को देखता है तो इसमें एक फिल्म होती है, फिल्म के पीछे एक हैलोजन लैंप होता है, आर्क लैंप। आर्क लैंप का प्रकाश उस फिल्म के अंदर से निकलता है और वो सारे उसके जो बिंब हैं, उसके जो टू डायमेंशनल इमेजेस हैं, वो पर्दे पर पड़ती हैं और ऐसा लगता है बिल्कुल सजीव। जब पहले पहले लोग खेल देखा करते थे और कोई लड़ाई हो रही है तो डंडा ही चला देते थे, पर्दे को फाड़ देते थे, वो समझते थे बड़ा सजीव हो रहा है। तो वो जो कुछ नजर आ रहा है वो प्रकाश है, इट इज लाइट। ऐसे ही संसार के अंदर जो कुछ हमें नजर आ रहा है वो एनर्जी है। Light is vibration of photons. मैं बोल रहा हूं, ये भी स्पंदन है, वाइब्रेशन है। ये रोशनी जो है ये भी वाइब्रेशन है। और इसकी जो वाइब्रेशन जब अलग-अलग स्पेक्ट्रम में बंटती है तो then you have a rainbow colour. When a white ray of light travels through a prism, it breaks up into rainbow. आपने देखा होगा जब बरसात पड़ती है तो आसमान में इंद्रधनुष बन जाता है। हम समझते हैं बाप रे बाप ये इंद्र का धनुष है, ऐसा लगता है कोई कलाकार आसमान में गया होगा और उसने रंग लगा दिए। पर वो क्या हो रहा है कि जो ड्रॉपलेट्स हैं, मॉइस्चर के अंदर जो पानी के कण हैं, उनके अंदर से जब white ray of right white ray of light जाती है तो वो सात रंगों में बढ़ जाती है। इसी प्रकार से वो सात रंग छुपे हुए हैं, आपके अंदर भी वो सात रंग छुपे हुए हैं, आपके अंदर भी वो नाद ब्रह्म छुपा हुआ है, आपके अंदर भी वो प्रकाश छुपा हुआ है। पर जब सदगुरु रूपी प्रिज्म की प्राप्ति होती है तब ये सारा भेद प्रकट होता है।